तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड के बारे में। तो आपको जैसे कि पता होगा, ये कंपनी एक मोनोपोली डिजर्व करती है, क्योंकि कंपनी ओवरऑल मार्केट कैप में 98% का मार्केट कैपिटलाइजेशन अभी के टाइम पे होल्ड करती है। बट मैं आज आपको एक ऐसी न्यूज़ बताने वाला हूँ जिसको जानने के बाद शायद आपको ये लगे कि ये कंपनी आने वाले टाइम पे एक मोनोपोली नहीं रहेगी। तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ये सारी चीज़ें आज आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगी। इसके अलावा जानेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, लॉन्ग टर्म में क्या हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें आज आपको जानने को मिलेंगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
बट उससे पहले ऐसी वीडियोस रेगुलर बेसिस पर प्रोवाइड होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करेगा ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। So let's move to the point.
Then सबसे पहले आपको बता देना चाहूँगा कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग फोर्टीन थाउजेंड करोड़ का, पी रेशो फोर्टी एट का है, बुक वैल्यू सेवन का है। कंपनी का आर ओ ई लगभग सिक्सटी फोर का है एंड आर ओ सी लगभग फिफ्टी का है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के ओ पी एम यानी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, जो कि है एटी फाइव परसेंट, जो कि स्टिल काफ़ी अच्छी बात है। प्लेज होल्डिंग कुछ भी नहीं है कंपनी के ऊपर, डेप्ट है लगभग टेन करोड़ का। इसके ऊपर फ्री कैश फ्लो है कंपनी के ऊपर लगभग सेवेंटी सेवन करोड़ का, तो ऑलमोस्ट कंपनी डेप्ट फ्री है। बात करते हैं पर एनम कंपनी कितने करोड़ का प्रॉफिट अर्न करते हैं, लगभग तीन सौ तीन करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट है पर एनम का। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कंपनी के जितने भी इंपॉर्टेंट रेशियोज हैं वो आपको देखने को ठीक मिल रहे हैं। बात करते हैं लास्ट वन ईयर के परफॉर्मेंस की, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं अभी के टाइम पे ट्वेंटी फोर परसेंट का कंपनी ने रिटर्न दिया है। अपने ऑल टाइम हाई की बात करें जो कि इन्होंने कंपनी ने बनाया था लगभग तीन सौ अठारह का, तो अगर वहाँ से आप इसे कंपेयर करते हो तो अभी के टाइम पे ऑलमोस्ट forty four to fifty percent के डिस्काउंट पे कंपनी ट्रेड कर रही है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि कंपनी में भी काफ़ी अच्छा एक डिस्काउंट भी आपको मिल रहा है, डाउन ट्रेंड पे भी कंपनी चल रही है। बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में, तो कंपनी टू बी ऑनेस्ट काफ़ी अच्छा प्रॉफिट अर्न करती है। आप जैसे कि देख पा रहे हैं एवरी सिंगल ईयर कंपनी ने अपने प्रॉफिट एंड रेवेन्यू दोनों को ही इंक्रीज़ करने की कोशिश करी है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और दो हज़ार बाईस में काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको जंप देखने को मिल रहा है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। देन बात करते हैं कंपनी को मैं क्यों कह रहा हूँ आने वाले टाइम पे ये मोनोपोली नहीं रहेगी। तो अभी के टाइम पे आपको पता होगा कंपनी क्या काम करती है, पावर ट्रेडिंग एंड कंसल्टेंसी, यानी कंपनी के पास जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे पावर्स की ट्रेडिंग की जाती है। और अभी के टाइम पे क्या हुआ है, इंडिया के अंदर एक नई कंपनी इंट्रोड्यूस हुई है जिसका नाम है हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज। ये आप जैसे कि देख पा रहे हैं H P S is the third power exchange in the country और as a Indian exchange and power exchange of the Indian limited are already operational. Last Wednesday को उन्होंने अपना ऑपरेशन स्टार्ट किया था after receiving all the necessary approvals from central electricity regulator commissionerate. तो इन्होंने सारे जितने भी नेसेसरी अप्रूवल्स थे वो सारे ले चुके हैं और वेडनेसडे को ये अपने ऑपरेशंस को ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं। ये अभी के टाइम पे थर्ड पावर एक्सचेंज कंपनी बन चुकी है। बात करते हैं Indian exchange and power exchange के अलावा, और आपको पता होगा इस सेक्टर में इंडियन एक्सचेंज एनर्जी एक मोनोपोली क्रिएट कर चुकी है ऑलरेडी। कंपनी के बात करें प्रमोटर्स की, मैं क्यों कह रहा हूँ कि कंपनी में पोटेंशियल है, तो बात करते हैं कंपनी के प्रमोटर्स की।
बीएसई ने इसमें इन्वेस्ट करा है, पीटीसी इंडिया ने इन्वेस्ट करा है, आईसीआईसीआई बैंक ने इसमें इन्वेस्टमेंट करी है। तो आप कह सकते हैं काफ़ी बड़े बड़े हाथ हैं जिसने कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और काफ़ी अच्छी एक हिस्सेदारी कंपनी में बनाई है। तो आप कह सकते हैं कंपनी काफ़ी बड़ा कंपटीशन देने वाली है इंडियन एक्सचेंज को। तो इसमें अगर हम बात करें कि हमें क्या करना चाहिए, तो एज ए इन्वेस्टर अगर आप अभी के टाइम पे IEX में इन्वेस्टेड हैं और अच्छे प्रॉफिट में बने हुए हैं तो आपको कोई भी अभी पैनिक सेल करने की ज़रूरत नहीं है। आप वेट करिए, कंपनी के अपकमिंग क्वार्टरली रिजल्ट्स को देखिए, उसमें आप ये चेक करिए कि कंपनी का मार्केट कैप क्या बढ़ रहा है, कंपनी के प्रॉफिट किस तरीके से बढ़ रहे हैं, कंपनी के सेल्स किस तरीके से बढ़ रहे हैं, उसको कंपैरिजन कीजिए लास्ट क्वार्टर से और उस तरीके से आप मूव फॉरवर्ड करते रहिए। अगर आपको इसमें थोड़ा सा भी डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है तो आप इसमें जितना भी प्रॉफिट बनता है उसमें एग्जिट करके आप बाहर आ सकते हैं, क्योंकि कंपनी को अगर कोई कंपनी कंपटीशन देने आ रही है और इसका मोनोपोली कम हो रहा है तो ये काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ आती है इस कंपनी के लिए। तो मुझे बताइएगा कि आपकी क्या राय है इस कंपनी को लेके, आप क्या सोचते हैं लॉन्ग टर्म में क्या ये एक बेटर इन्वेस्टमेंट साबित हो सकती है, मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थोड़ा सा और समय है इन्वेस्टमेंट को देने के लिए। तो मेरी ये टॉप सिक्स स्टॉक्स वाली वीडियो आप ज़रूर देख सकते हैं, जिसमें आज के टाइम पे आप फ्रेशली इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सो जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।